बदल जाते हैं वो लोग वक्त की तरह, बदल जाते हैं वो लोग वक्त की तरह, जिन्हें आप हद से भी ज़्यादा वक्त देते हैं। हाय गाइस, मैं हूँ आर के solnki, आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सी स्टोरी लेके आया हूँ। वो इस प्रकार से है। आज की स्टोरी दोस्तों ये है कि आप किसी से भी ज़्यादा बहसबाजी न करें। बहसबाजी के ऊपर ये एक स्टोरी है, वो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। दोस्तों, एक गधा और एक चीता, इन दोनों के आपस में बहस हो चुकी थी। दोनों के अंदर बहस इस प्रकार से थी कि गधा कहने लगा कि ये जो हरा चारा, जो ये घास है, वो नीले कलर का है, और चीते ने कहा नहीं, ये घास तो हरा है, हरे रंग का है। तो दोस्तों, बात बढ़ती बढ़ती बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी और वे दोनों आपस में लड़ाई करने लगे थे। गधा बोला कि ये जो घास है ये नीले कलर की है, और चीते ने कहा कि जो ये घास है वो हरे कलर की है। दोनों के अंदर बहुत तगड़ी बहस हो चुकी थी। तो चीते ने कहा हम ऐसे करते हैं, अपने राजा के पास जाते हैं और उन राजा को हम पूछेंगे भी ये घास किस कलर की है। तो जंगल का राजा शेर के पास चीता और गधा दोनों चले जाते हैं। दोनों जाने के बाद में चीते, चीते ने कहा, राजा साहब हमारा फैसला कीजिए, मैं कह रहा हूँ ये जो घास है वो हरे रंग की है और गधा कह रहा है ये जो घास है ये नीले रंग की है, तो हमारा फैसला करवाइए, ये घास किस कलर की है। तो शेर ने कहा कि ये घास, चीते को पूछा आप कैसे किस कलर की मान रहे हो। तो चीते ने कहा राजा साहब ये जो घास है ये हरे कलर की है। और राजा साहब शेर ने फिर गधे से पूछा कि आप इस घास को किस कलर की मानते हो। तो गधे ने जवाब दिया कि साहब ये तो नीले कलर की है। और शेर ने कहा चीता को आप इस घास को आप दोनों के अंदर आप मनमुटाव आपका हो चुका है। चीता कह रहा है ये घास इस कलर की है और गधा कह रहा है इस कलर की है। तो गधे ने कहा कि साहब आप बता दीजिए ये किस कलर की है। तो राजा ने कहा, गधे तेरी बात सही है, ये घास नीले कलर की है। चीता हक्का बक्का रह गया, चीता देखता रह गया ये क्या हुआ मेरे साथ। तो उसने कहा, साहब ये घास किस कलर की है? चीता ने जब पूछा तो तो राजा ने कहा, अरे पागल, तू अपने गधा जब कह रहा है ये नीले रंग की है तो इसकी मान ले, तू इसकी बात नहीं मान रहा है, इसका मतलब तू इससे बड़ा गधा है। तो दोस्तों ये कहानी हमें ये सिखाती है कि गधे के साथ गधा बनने की ज़रूरत नहीं है। हमें इस स्टोरी से ये शिक्षा मिलती है कि हमें बेसबाजी नहीं करनी है। तो राजा ने भी यही कहा कि तू इससे बड़ा गधा है, जब तू इसकी बात नहीं मान रहा ये गधा है तो तू इसकी बात मान ले। और इसने कहा है भी ये नीले रंग का है तो बस बेसबाजी किस चीज़ की है, तू गधे से बेसबाजी कर रहा है तो इससे बड़ा गधा है। तो।